Hello friends, welcome back to my channel Deep Classes, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है राहुल सांकृत्यायन के यात्रा वृत्तांत किन्नर देश की ओर की विशेषताओं का विवेचन। हमारा आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। साथ ही एमएचडी से रिलेटेड अदर वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। किसी स्थान विशेष की यात्रा से लौटने के बाद जब कोई लेखक उस स्थान विशेष की भौगोलिक स्थिति, प्राकृतिक सूषमा, वहाँ के रहने वालों के सांस्कृतिक जीवन यानी रहन सहन, खान पान, वेशभूषा, लोक कला आदि यात्रा में अपने अनुभवों, प्रतिक्रियाओं का साहित्यिक कलात्मक शैली में वर्णन करता है तो उसे यात्रा वृत्तांत कहते हैं। इस यात्रा के पीछे दो कारण होते हैं, पहला सौंदर्य पिपासा और दूसरा जिज्ञासा। यात्री या तो उस स्थान की प्राकृतिक शोभा का आस्वादन करने के लिए जाता है या फिर उस प्रदेश के विषय में जानकारी प्राप्त करने के लिए। यात्रा वृत्तांत एक साहित्यिक विधा है, अतः यह पर्यटन पुस्तकों से भिन्न पाते हैं। इनमें आंकड़े, विज्ञप्तियाँ नहीं होती। यात्रा के इच्छुक लोगों को उससे सफलता मिलती है, परंतु प्रत्यक्ष रूप से नहीं, अप्रत्यक्ष रूप से। उन्हें पता लग सकता है कि अमुक स्थान की यात्रा करने के लिए क्या-क्या तैयारियां करनी चाहिए, यात्रा की असुविधाओं और कठिनाइयों को कम कैसे किया जा सकता है, उस प्रदेश का भूगोल, यात्रा का प्राकृतिक सौंदर्य कैसा है। पर यात्रा वृत्तांत का उद्देश्य मार्गदर्शन नहीं होता। किन्नर देश की ओर राहुल जी के यात्रा वृत्तांत किन्नर देश में इसका प्रारंभिक अंश है। इसमें लेखक ने अपने गंतव्य तक पहुँचने के क्रम में की गई यात्रा, रामपुर से उड़नी तक की गई यात्रा का विवरण प्रस्तुत किया है।
अन्य यात्रा वृत्तांतों की तरह इसमें भी यात्रा मार्ग के आसपास के भौगोलिक क्षेत्र, जलवायु, वहाँ होने वाले वृक्षों, फलों, तरकारियों, प्रदेश के झरनों, नदियों, ऊबड़ खाबड़ रास्तों का वर्णन तो किया ही है। साथ ही वहाँ के निवासियों के रहन सहन, वेशभूषा, लोक विश्वासों, क्षेत्र संस्कृति के चित्र भी हैं। पर्वत प्रदेश की यात्रा कठिन और कष्ट साध्य तो होती है। वह पचपन वर्ष की आयु और मधुमेह रोगी के लिए और भी कष्टप्रद हो जाती है। लेखक ने इस यात्रा की कठिनाइयों और कटु अनुभवों का यथार्थ चित्रण किया है। यात्रा के आरंभ में ही बताया गया है कि पहाड़ में अकेला खच्चर नहीं ले जाया जा सकता, इसीलिए सामान के लिए दो खच्चर और सवारी के लिए एक घोड़े का प्रबंध किया गया। इस यात्रा के पहले चरण में ही लेखक की जो दुर्गति हुई, उसके विषय में लिखा गया है कि दस मील के रास्ते में उतराई या समतल पथ पर तो कुछ नहीं मालूम हुआ, किंतु अंतिम चार मील कड़ी चढ़ाई के थे। धूप भी तेज थी, ऊपर से डायबिटीज़ वाले आदमी का तालू वैसे ही सदा सूखा रहता है। मत पूछिए अंतिम चार मीलों ने मेरी क्या गत बना दी। कष्ट, असहायता, किंतु हिम्मत छोड़ने की बात न थी। जानता ही था, बिना सहारन पहुँचे शरण नहीं। वस्तुतः लेखक ने इस रचना में अपना ध्यान प्रदेश से निवासियों के जीवन तथा उनकी समस्याओं पर अधिक केंद्रित किया है। मेले से लौटती हुई बनी ठनी दुशहरी नारियाँ गीत गाती है। किन्नर प्रदेश की स्त्रियाँ ऊर्ण सारी अर्थात लंबा चौड़ा पतला कंबल पहनती हैं, जिसे पहनकर सिर को छोड़कर उनका सारा शरीर ढक जाता है। मोर्चा स्त्रियाँ टोपी पहनती है, जिसके तीन भाग में उरे उठे मनपटे नयार जाते समय की यात्रा का चित्र देखिए।
अब चढ़ाई थी, धूप सीधे बाएँ से पड़ रही थी। वृक्षों की छाया नहीं थी। पहाड़ वनस्पतिहीन था। चढ़ाई दो मील रही होगी। उसे पूरा करने के बाद हम देवदारुओं के सुंदर वन में थे। सारा पर्वत मात्र तुंग, सरल, सदा हरित देवदारुओं से ढका था। मन पड़े जाड़ों में नीचे गिराकर कंटोप का सा भय देती है। पुरुष मदिरा पान करते हैं, स्वयं मदिरा बनाते हैं, मेले ठेलों में जाकर मौज मस्ती करते हैं, नाचते गाते हैं और स्वर्ग सुख अनुभव करते हैं। वहाँ नहीं, यहीं बैकुंठ। ये लोग धार्मिक अंधविश्वासों, रूढ़ियों में फंसे हैं। पंडित पुरोहितों की बातों पर विश्वास कर उनके द्वारा चले जाते हैं। कुछ लोग लामाओं की मंत्र शक्ति और सिद्धाई पर विश्वास करते हैं। बुशहर के निवासी अपनी अधिशवरी भीमकाई को आद्या भगवती मानकर बड़ी श्रद्धा भक्ति से उसकी पूजा अर्चना करते हैं। उन्हें यह भी विश्वास है कि उनके खजाने में त्रेता में हुए भगवान रूप में रुपए पैसे रखे हुए हैं। मंदिरों के पुजारी नितांत मूर्ख हैं। किसी पोथी को अत्यंत प्राचीन धर्म ग्रंथ बताकर उसे बिना पढ़े भी अपने ज्ञान का प्रतीक बनाकर लोगों को ठगते हैं। यहाँ के लोग शिक्षा संस्थाओं के अभाव में अशिक्षित रहते हैं और यातायात तथा संचार की सुविधाओं जैसे डाक, तार और टेलीफोन आदि न होने के कारण कष्ट पाते रहते हैं। लेखक बताता है कि लोहे के पुल बनने से पहले यहाँ के लोग पहाड़ी नदियाँ पार करने के लिए घास के रस्से में झूले बनाकर यात्रा करते थे। यह यात्रा बड़ी जोखिम भरी होती थी, क्योंकि घास का बना पुल या पटरी किसी भी क्षण टूट सकता था और नीचे वेगवती जलधारा में गिरकर मनुष्य पल भर में ओझल हो जाता है। पर्वतों पर रहने वाले लोग सरल, भोले भाले, ईमानदार तथा आतिथ्य करने वाले होते हैं। यात्रा के दूसरे दिन नचार जाते समय लेखक मार्ग में एक दुकान पर टिकता है। वहाँ उसकी भेंट एक खंभा युवक से होती है, जो आग्रह पूर्वक उसे अपनी माँ के हाथों बनी चाय पिलाता है। उसका व्यवहार इतना सौंदर्यपूर्ण और शालीन होता है कि लेखक के मन में जीवन भर उसके साथ रहने की इच्छा पैदा होती है। इसी प्रसंग में खंभा लोगों के खाना बदोश रहन सहन के संबंध में बताया गया है। लेखक की जिज्ञासा केवल वर्तमान तक ही सीमित नहीं है, वह प्रदेश और वहाँ के निवासियों के अतीत के विषय में भी बताना चाहता है। अतः तीन दिन की यात्रा के मार्ग में जहाँ जहाँ भी जाता, वहाँ का इतिहास जानने के लिए कुछ उठा ना रखा। अपने इसी शोधकर्ता रूप में अपने विविध स्थानों के अतीत के विषय में ऐसे जानकारी प्राप्त की, वह उसे पाठकों तक पहुंचाता है। सराहन को वह शोणितपुर का बिगड़ा हुआ रूप मानता है और लोगों से बातचीत के बाद यह सूचना देता है कि यह नगर द्वापर में बाणासुर की राजधानी थी और यहाँ उसकी बेटी उषा ने अपने प्रियतम अनिरुद्ध को पकड़कर मंगवाया था। इसी अनिरुद्ध की कुल परंपरा में वर्तमान हिमाचल प्रदेश के राजा पद्म सिंह और बाद में वीरभद्र सिंह हुए। पद्म सिंह ने अपने शासनकाल में लोगों को शराब बनाने से रोका ताकि राज्य की आमदनी बढ़े, पर वह सफल न हो पाए। वहाँ के लोग लुका छुपी शराब बनाते रहे और पीने पर तो अभी कोई पाबंदी थी ही नहीं। सराहन का पूर्व गौरव बताते हुए कहा गया है कि पहले वही बुशहर की राजधानी थी, बाद में रामपुर को राजधानी बनाया गया। कुछ समय तक वह गर्मियों की राजधानी भी रही। 1926 तक रामपुर से यहाँ तक टेलीफोन भी था। लेखक को वर्तमान की चिंता का भय नहीं है, अतः वह सुझाव देता है कि यदि हिमाचल सरकार इस प्रदेश को फलों की खान बनाना चाहती है तो संचार तथा आवागमन के साधनों को बढ़ाना होगा। यात्रा के अंतिम चरण में स्थिति के निकट पहुंचकर वह उसके अतीत के विषय में बताता है कि सौ वर्ष पहले स्पीति लद्दाख का भाग था। स्पीति वाले मोट भाषा बोलते थे। लद्दाख को मानूमीर ने लिया था। स्पीति किसी मालिक की खोज में थी। अंग्रेज़ों की कृपा दृष्टि पड़ी। अठारह में एक अंग्रेज़ अफसर भेजा गया। उसने एक राज सेवक को ब्रिटेन की ओर से शासक नियुक्त करने की सिफारिश की। तब से वही नोनो वंश स्पीति का बेताज बादशाह है। इस यात्रा वृत्तांत में सबसे महत्वपूर्ण है कि स्थान स्थान पर लेखक की टिप्पणियाँ। ये टिप्पणियाँ यात्रा में पड़ने वाली स्थितियों, घटनाओं, भाषा भेद, संस्कृति भेद, धार्मिक अंधविश्वास, आर्थिक सुधारों से संबद्ध है। सराहन नाम के इतिहास पर पंडित प्रवर के पोग पंथ पर अभिमानी में मठ के रामचंद्र जी के खजाने पर सरकारी बंगलों और यात्री निवासों में बदलने के स्वभाव पर ब्राह्मणों, देवताओं तथा किन्नरों के लोगों की कठिनाइयों पर की गई टिप्पणियाँ विचारणीय हैं। इन टिप्पणियों से पता चलता है कि लेखक गंभीर चिंतक, भाषाविद, संस्कृति विज्ञ एवं जन सामान्य के हितों के प्रति जागरूक और कर्मठ जनसेवक है। कुछ टिप्पणियाँ लेखक के हृदय की मुक्तावस्था, वर्जनाहीनता और रोमानी प्रकृति का परिचय देती है। वह सुरा और सुंदरी की बातें करने में संकोच अनुभव नहीं करता। कुछ टिप्पणियों में लेखक का वैचारिक आग्रह भी है, पर वह जनहित की चिंता से प्रसूत है। रियासतों के कुप्रबंध राजाओं की मनचाही अंग्रेज़ी शासन की क्रूरता और वर्तमान सरकारी तंत्र की जड़ता तथा संवेदनहीनता पर की गई टिप्पणियाँ ऐसी ही है।
पहला है, किंतु सौभाग्य से सरकारी कायदे कानून जैसे निष्ठुर होते हैं, वैसे उसके यह साधारण सेवक नहीं। समझ में नहीं आता दस पाँच दिन छोड़कर इन बहुधन संपादित बंगलों को साल भर बंद रखने से सरकार ने क्या लाभ समझा है। सरकारी अफसरों को पहले स्थान मिले ठीक, आज्ञा पत्र पाने वालों को भी पहले स्थान दिया जाए, किंतु खाली बंगले को साधारण यात्री के लिए क्यों नहीं खोल दिया जाए। दूसरी टिप्पणी देखें, मैं जानता था राजा के विराज होने पर ना जाने कितने घोड़े और सईस ही बेमालिक नहीं हुए हैं, बल्कि भीमकाली के प्रताप से जीने वाले सारे रावी गाँव के ब्राह्मणों में भी कोहराम मचा हुआ है। सरकार ने देवी के अस्सी हजार खर्च को घटाकर पंद्रह हजार से कम कर दिया। ब्राह्मण देवता जरूर घर पर निराहार पुष्ट चरण करते होंगे। उनके लिए इससे अच्छा तो फिरंगियों का राज्य था। अच्छा देवताओं, कोई परवाह नहीं, तुम्हारे पास कपड़े में लिपटी वह सतयुग की पोथी है। सुनते हैं उसमें सोना नहीं, पारस बनाने की विधि लिखी है। तीसरी टिप्पणी देखें, किस भाषा तत्व या व्याकरण के अनुसार यहाँ के पंडित मूर्ख जपटानंद से पूछ लीजिए, जो यहाँ से थोड़ी सी नीचे के रावी गाँव में सतयुग की पोथी लेकर बैठे हुए हैं। इस पोथी को ना इनकी हजार पीढ़ी पढ़ सकी है और ना वह खुद, बल्कि वह पोथी तह पर तह कपड़ों से लिपटी सारे कलयुग में भी न खुली। और यदि राम जी की इच्छा होगी तो आग वाग लगने पर कोयला बनकर ही खुलेगी। तो इन टिप्पणियों की विशेषता यह है कि ये सटीक है, आरोपित नहीं है, यात्री के नाते सहज भाव से की गई है। पाठक को वस्तु स्थिति का बयान का एक भाग लगती है और असंगत प्रतीत नहीं होती। तो इसी के साथ हमारा आज का वीडियो यहीं ख़त्म होता है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.